हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ शृती मेरे चानेल में आप सब का सभागत है जिसका नाम है कुकिंग विच शृती आज की हमारी सुपर फास्ट बनने वाली सुपर से भी उपर टेस्ट वाली रेसिपी है प्रॉंस चिली अगर कटिंग चॉपिंग रेडी है तो केवल दस मिनिट में प्रॉंस से बहुत ही स्वाधिष्ट रेसिपी बना सकते हैं और आपको लगेगा कि आप किसी रेस्टोरेंट से ही इसे मंगवा के खा रहे हो तो फटाफट से देख लेते हैं इस जटपट रेसिपी को मैंने यहाँ पे 15 से 17 प्रॉंस लिये हैं इसमें थोड़ा सा नमक आधा जमच हल्दी पाउडर आधा जमच लाल मिर्च पाउडर और आधा नीबू का रस डाल के हाथ से अच्छे से मिक्स करके आधा घंटा मैरिनेट होने देते हैं मैंने यहाँ पे रेसिपी का प्री प्रिप्रेशन कर लिया है एक बड़ा प्याज और एक छोटे कैप्सिकम को क्यूब्स में कट करके लिया है आधा इंच अद्रक और आठ से दस लसन को बारीक काट लिया है चार-पांच हरी मिर्च को लंबाई में काट लिया है और पेपर को पौडर करके लिया है दूसरी तरफ एक चमच कौन फ्लोर में एक चमच सोया सौस और थोड़ा सा पानी डालके पत्ली सलरी बना के रखते हैं इसके अलावा हमको टमेटो कैचप लगेगा बस प्री प्रिपरेशन में इतना ही इसके लिए हार्डली मुझे 10 मिनिट लगे है अब आगे का 10 मिनिट का प्रॉसेस देख लेते हैं मैं इस रेसिपी को अर्बन पॉट में बना रही थी अगर क्ले पॉट नहीं है तो कढ़ाई भी यूज़ कर सकते हैं तीन चार चमच तेल गरम करके इसमें अधरक, लसन और हरी मिर्च डालके थोड़ी देर चला लेते हैं अब प्याज डालके सौटे करते हैं नेक्स्ट इसमें डालेंगे कैपसिकम और सौटे करेंगे थोड़ा सा नमक डालके मिक्स करते हैं अनियन और कैपसिकम के क्रंची रहते ही इसमें मैरिनेट किया हुआ प्रॉंस डालके अच्छे से मिक्स करते हैं अब जाएगा इसमें कॉन फ्लोर सोया स्वास का स्लरी अब इसे खूब अच्छे से मिक्स करते हैं अब पेपर पौडर डालके चलाते हैं मुझे इसे हलका ग्रेवीश बनाने का है क्योंकि दोसा के साथ मुझे सर्व करना है तो थोड़ा सा पानी डाल के मिक्स कर रही हूँ अब इसे ढखके दो मिनिट पकाएंगे लास्ट में थोड़ा सा टमैटो कैचप डाल के मिक्स करेंगे और मिनिट भर के लिए इसे ढखके पकाएंगे ताकि सारी चीजों का एरोमा इसमें गुल मिल जाए अब हमारा प्रॉंस चिली बनके रेडी है वो ग्रीन चिलीस और पेपर पोडर का तीखापन उससे बैलन्स करने के लिए टमेटो कैचप का स्वीटेंड सार टेस्ट वो सोया सौस का स्वाद वो अनियन और कैपसिकम का क्रंचीनेस और सबसे उपर प्रॉंस का अरोमा आप कहे बिना नहीं रहोगे क्या बात है जटपट बनने वाली, less oily, yet very very tasty, simple and quick प्रॉंस चिली को आप जरूर जरूर ट्राइ करें और अपने कमेंट्स मुझे बताईए थैंक यू प्रॉंस प्रॉंस